कल हम शादी में गए थे, वहाँ पे मैंने पापा से फ़ोन लिया था।
हाँ।
तो दीदी एक मेरी क्लिक कर रही थी फ़ोटो।
हाँ।
मैं अंदर जा रही थी दिखाने मम्मा को फ़ोटो।
हाँ।
तो एक भैया बोल रहे थे मेरे से कि आपकी दीदी फ़ोन मांग रही है।
हाँ। हम्म।
तो मैंने बोला मेरी दीदी नहीं है।
हम्म।
तो मैं थोड़ा सा पीछे हुई तो उन्होंने मेरे हाथ से लिया और भाग गए।
मोबाइल का कोई मैटर ही नहीं है। पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार रुपये का मोबाइल है, डजेंट मैटर, गुम हो सकता है। लेकिन हम इस चीज़ को इतना सीरियसली ले रहे हैं कि अगर इस बच्ची को वो उठा के ले गया होता था तो हम क्या करते थे?
अरे you are a brave girl, आप डरे हुए क्यों हो? आप तो बहुत बहादुर बच्चे हो। अब दोबारा कोई मांगेगा फ़ोन नहीं देना, ठीक है?
ठीक है।
दोबारा नहीं देना किसी को फ़ोन, ठीक है?
ओके।
कि अगर हमारी इस बेटी को उठा के ले जाते तो क्या करते? तो मैंने बोला, मैंने डिसाइड किया था कि मैंने पुरमंडल पुल के ऊपर से फुल स्पीड में गाड़ी नीचे फेंक देनी थी, सो दैट हम दोनों भी मर जाते और हम इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते थे।
तो मैं, लंबा था, छोटा था, मेरी तरह था?
थोड़ा सा था।
थोड़ा छोटा था मुझसे। मुंह पे दाढ़ी थी उसके?
हाँ।
जैसे मेरी दाढ़ी है ऐसी थी?
हाँ।
अच्छा, पगड़ी बांधी थी उसने?
नहीं।
पगड़ी नहीं बांधी थी?
नहीं।
अच्छा, तो फिर पापा को बोला आपने? तो आपने चिल्लाया नहीं जब उसने फ़ोन मांगा कि आपने बोला मेरा फ़ोन वापस दे दो, क्यों ले रहे हो?
नहीं।
आप डर गए थे? उसने मारा तो नहीं आपको?
नहीं।
सिर्फ फ़ोन छीन लिया?
हाँ।
इस बच्ची की मासूम आवाज़ सुनी आपने, क्या लगा आपको? वो लड़का सिर्फ मोबाइल छीन गया, ले, ले गया? नहीं, वहाँ क्या-क्या पॉसिबिलिटी थी? जो सात आठ सौ लोगों के बीच, वो शादी में सात आठ सौ लोग थे। मैं बात कर रहा हूँ उदय फार्म, अपोजिट श्री ओम हॉस्पिटल, बड़ी ब्रह्मना। क्या पॉसिबिलिटी थी वहाँ पे? वो सिर्फ मोबाइल छीन के नहीं ले गया, अगर वो इस बच्ची को उठा के ले जाता, इससे भी बड़ी बात, वो किसी बड़ी वारदात को वहाँ अंजाम दे देता। यहाँ 700 से 800 की गैदरिंग थी, शायद इससे कम भी होगी, 100-200, हम एक अनुमान लगा रहे हैं। उसके बाद जब इस बच्ची के पिता ने उदय फार्म के मालिक से बात करने की कोशिश की, पता नहीं वो मालिक था या मैनेजर था, उसका एटीट्यूड, उससे पूछा गया कि हमें सीसीटीवी कैमरे का फुटेज दिखाओ, वो लड़का कौन था? वो कहते हैं कि ये बंद हैं, कैमरे खराब हैं, रिपेयर क्यों नहीं करवाए आपने? जब वक्त लगेगा करवा लेंगे। पिता कहता है कि जेकेयूटी का आदेश है कि हर उस जगह पर जहां बड़ी गैदरिंग होगी वहां कैमरे मस्ट हैं, होने चाहिए, ये कानून है। वो कहता है जाओ यूटी से जाके पूछो। इसलिए मैंने कहा कि पहले पॉसिबिलिटी क्या-क्या थी। ये वो पिता हैं और इसके साथ ये उस बच्ची की माँ है। ये ये रिपोर्ट इसलिए नहीं करवा रहे कि 20, 25, 30, 40 हज़ार का मोबाइल चला गया, नहीं।
आज से लगभग आठ नौ साल पहले इन, इनका एक बड़ा नुकसान हुआ है। इनका बेटा इस दुनिया से चला गया इनको अकेला छोड़कर। उसके बाद ये सिर्फ इनकी बच्ची है जिसके लिए ये जी रहे हैं। इस माँ ने अपने पति से कहा कि वो मोबाइल छीन के ले गया सात आठ सौ की भीड़ में, अगर वो हमारी बच्ची को ले जाता, वो पिता कहता है, तो फिर हम परमंडल मोड़ से गाड़ी नीचे फेंक देते, अपनी गाड़ी का खुद एक्सीडेंट कर लेते और हम भी इस दुनिया को छोड़ देते। आपकी कथनी और करनी में कितना अंतर है? कितने झूठे कानून बनाते हो आप, जो सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए होते हैं, अखबार में शाया करने के लिए होते हैं। उदय फार्म के कैमरे क्यों नहीं चल रहे थे? यहां सात आठ सौ की गैदरिंग थी और उस पर उसके मालिक या उसका मैनेजर था, उसका बात करने का तरीका इनको अंदर तक हिला के रख गया। पूरी रात सोए नहीं है ये, क्योंकि पहले ये जख्म खाए हुए हैं और खाने की ताकत नहीं है। मैं आपसे माफ़ी चाहता हूं कि सात आठ साल पुराना मैटर मैंने आज आपकी उस दर्द को जगा दिया, लेकिन लोगों को बताना भी ज़रूरी था। आपका नाम क्या है सर?
मेरा नाम कृष्ण सिंह।
कृष्ण साहब, एग्जैक्टली कल रात को हुआ क्या था, लोकेशन क्या थी, पूरी बात बताएं।
आ, हमारे मोहल्ले में ही एक बेटी की शादी थी। वो लोग हमारे काफ़ी परिचित हैं और नोन हैं और काफ़ी कंपेल किया हुआ था कि आपने सभी फंक्शन अटेंड करने हैं। हम लोग यहाँ से पूरा मोहल्ला तकरीबन पौने नौ बजे अपनी अपनी गाड़ियों में निकले हैं। नौ बजे हम लोग उदय फार्म पहुँचे हैं। उसके बाद गाड़ी पार्किंग की है। हम लोग लेडीज़ जो थी वो इकट्ठी होकर के अंदर चली गई हैं, बच्चे भी उनके साथ थे जिनमें मेरी बेटी भी थी साथ, और हम लोग बाहर अभी पार्किंग कर रहे थे और काफ़ी ज़्यादा परिचित लोग मिल गए, उनके साथ बातचीत कर रहे थे। तकरीबन दस बजे के आसपास हम लोग जो स्टॉल वहाँ पे प्लेस किए थे स्टॉल पे जाते हैं और वहाँ से एक स्टॉल से हम लोग तीनों चारों जो लोग परिचित थे हम लोगों ने वहाँ पे आलू टिक्की एक ली है और खाने लगे हैं। उसी दौरान ये बेटी मेरी मेरे पास आती है कि पापा मोबाइल दो, मैंने फ़ोटो खींचना है। तो मैंने उसको बोला कि मैं खुद खींचूंगा आपका फ़ोटो, मेरे को खा लेने दो। तो बोला नहीं नहीं नहीं, मैं फ़ोटो खींच लेती हूँ, एक ही तो फ़ोटो खींचना है मैंने। दीदी लोग उधर खड़े हैं, मोहल्ले की जो लड़कियाँ गई थी छोटी बड़ी। तो इन्होंने मेरा मोबाइल जेब से निकाला है क्योंकि मेरे दोनों हाथों में एक में स्पून था एक में प्लेट थी, और ये चले गए हैं।
मुश्किल से दो वाई की हमने उसके आलू टिक्की के खाए होंगे, कोई दो मिनट का समय बीता होगा तो बेटी मेरे पास आ गई दौड़ती हुई और पापा पापा मोबाइल चोरी हो गया, मोबाइल चोरी हो गया। तो इस तरीके की ये पहले भी कुछ थोड़ा सा हमें सरप्राइज़ करने के लिए करती है कि मेरे को भूख नहीं है, मैंने खाना खा लिया है, फिर बोलती कि मैंने झूठ बोला है, तो हंसी मजाक करती रहती। तो मेरे को यही लगा कि ये अभी भी मेरे को मजाक कर रही है। मैंने बोला बेटा मजाक मत करो, हम खा रहे हैं, आप भी कुछ खाओ। पापा सच्ची मैं बोल रही हूँ भैया मेरा मोबाइल छीन के ले गया, वो कुछ करो, पकड़ो उसको। जब उसने बोला, मैं फटाफट प्लेट रखी है, दूसरे बंदा मेरे साथ थे, हम लोग दौड़ते हुए गए हैं, गेट पे चले गए हम लोग। गेट पे जाके वहाँ पे दो बंदे खड़े थे, वो सिक्योरिटी मान के चले या गाड़ियों को लगाने वाले थे। मैंने उनको बोला यार अभी अभी एक मोबाइल चोरी हुआ है, एक लड़के ने स्नैच किया है इस बेटी के हाथ से, और ये बता रही है कि वो जो भैया था उसने दाढ़ी टाइप रखी हुई थी कट, और उसके चेहरे के ऊपर एक तरफ काला तिल जैसा है, और कोई समर कलेक्शन के बोल रही है कि उसने समर कलेक्शन के कपड़े पहने हुए हैं। और वो बोलते सर हम तो कुछ बता नहीं सकते, तो काफ़ी लोग आ जा रहे हैं, लेकिन आप ऐसा करो, आप ऑफिस में चलो और वहाँ पे जा कर के सीसीटीवी देख लो, वहाँ पे कैमरे लगे हैं। मैं थोड़ा सा अपने आप पे कंट्रोल रखता हुआ बच्ची को साथ लेते हुए वहाँ पे चला गया हूँ। वहाँ पे एक सज्जन विराजमान थे सामने चेयर के ऊपर, और मैंने उनको जाते ही बोला जी आपके फार्म से अभी अभी ये इंसिडेंट हुआ है कि एक बंदे ने इस बेटी से स्नैच कर लिया है मोबाइल, तो बड़ी अनहोनी बात है, और बच्ची रो रही है, तो उन्होंने हाथ में आइसक्रीम पकड़ी हुई है, हिल नहीं रहे हैं। और मैं बोला आप मुझे सीसीटीवी कैमरे दिखा दो, तो उनका सीधा जी सीसी कैमरे हमारे ख़राब हैं, काम ख़राब हैं हमारे।
काम नहीं करते।
तो मैंने बोला आपने इनको रिपेयर क्यों नहीं करवाया, आप क्यों बैठे हो यहाँ पे? बोलते जी ऑपरेटर नहीं आया। तो मैंने बोला जे एंड के यूटी का क्लियर आदेश है, जितने हमारे इंसिडेंट जम्मू में अभी हो रहे हैं, मिलिटेंट वारदातें हो रही हैं, रिसेंटली मैं बोला हमारे नरवाल के बीच में दो ब्लास्ट हुए हैं, आईईडी बरामद हुई है एक एम्प्लॉयड आदमी से परफ्यूम की। इस तरीके का अगर वारदात हो जाए तो आपका ये जवाब काफ़ी है, आप यूटी को भी नहीं मानते हैं, डीसी के क्लियर आदेश आए हैं। तो उनका कहना था कि आप यूटी से पूछ लो। मेरे को बहुत ज़्यादा गुस्सा और आ गया, मैं तो हाथ उठाने तक तैयार था, बट बहुत सारे गैदरिंग वहाँ पे हो गई, सबने बोला कोई बात नहीं, ढूंढते हैं ढूंढते हैं। उन्होंने इतना तक नहीं बोला कि मैं बच्ची को चुप कराऊं और इतना बोलूं कि बेटे घबराओ नहीं, कोई बात नहीं, बैठो बैठो इधर, हम ढूंढते हैं, मिल जाएगा मोबाइल। उसके बाद हम लोग बाहर आ गए हैं। बाहर आने के बाद
उनके लिए ऐसा लग रहा था कि आम सी बात है।
आम सी बात है, उनके लिए ये था कि आम सी बात है। इसी क्राउड के बीच में वहाँ कोई 100 के आदमी आसपास इकट्ठा हो गया है, कुछ बारात वालों से थे, कुछ लड़की वालों से थे। तब एक सज्जन आते हैं बाहर से, वो कहीं 10:30 बजे के आसपास आए थे। वो बोले कि जब मैं अंदर आ रहा था गेट से तो एक बंदा दौड़ता हुआ जा रहा था, तो मैंने उसको बोला कि भाई तू तू दौड़ क्यों रहा है? तो वो बोलता है कि मेरे को जी लगी है। तो हो ना हो वही बंदा हो सकता है, वो वो मोबाइल लेके भाग रहा होगा।
आपने पुलिस में रिपोर्ट की फिर?
ये इंसिडेंट होने के बाद मेरी वाइफ भी आ गई वहाँ पे। इन्होंने बोला छोड़ो चलो चलो चलो। हम वहाँ से निकले, बेटी को बिठाया गाड़ी में बिना कुछ खाए पिए हुए, क्योंकि हालात वैसे नहीं थे और हम डिस्टर्ब नहीं करना चाहते थे जिन्होंने इतना खर्चा किया हुआ था। हम वहाँ से आगे परमंडल मोड़ पे आने के बाद मैंने वहाँ से गाड़ी मोड़ी है, वापस मेरे दिमाग में आया और मैं चला जाता हूँ बड़ी ब्राह्मणा पुलिस स्टेशन में। वहाँ पे जा कर के मैं पूछता हूँ कि एस एच ओ साहब कहाँ हैं? उन्होंने बोला एस एच ओ साहब कहीं गए हुए हैं। उस समय तकरीबन ग्यारह बजे का टाइम था कि कहीं गए हुए हैं, आपके कोई S I A S I और बोला नहीं सर कोई नहीं, सब गए हुए हैं, बट यहाँ पे मुंशी हैं। मैं मुंशी के शर्मा हैं कठुआ के, उनसे मिला, उन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से बात की। मैंने उनको बताया मोटे तौर पे और उनको बोला कि मेरे को दो पेपर दो और एक कार्बन दो। वो मैंने उनसे लिए हैं, लेकर के मैंने वहाँ पे एक एप्लीकेशन लिखी है। लिखने के बाद मैंने उसको उनको अनुवाद करके दिया। लास्ट में मैंने यही लिया कि it is not a matter of stolen a mobile cell phone, it is may be stolen a child or a girl, who is responsible for that. तो क्या जम्मू हमारा एडमिनिस्ट्रेशन क्या कर रहा है और हमारी पुलिस क्या कर रही है इतना होने के बावजूद?
सर, अब सवाल आपसे ये है कि ये रिपोर्ट आप सिर्फ इसलिए करा रहे हो कि मोबाइल स्नैच हो गया या इसके पीछे कोई और डर भी है, कुछ और भी हो सकता था?
मैं अभी तक भी सबको यही बोल रहा हूँ, मैं पुलिस स्टेशन वालों को भी यही बोला है कि मोबाइल का कोई मैटर ही नहीं है। पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रुपये का मोबाइल है, डजेंट मैटर, गुम हो सकता है, लेकिन हम इस चीज़ को इतना सीरियसली ले रहे हैं कि अगर इस बच्ची को वो उठा के ले गया होता था तो हम क्या करते थे। जब हम वहाँ से वापस आ रहे थे तो मिसेज रो रहे थे गाड़ी में और उन्होंने बोला कि अमन के पापा, मेरे बेटे का नाम अमन था, कि अगर हमारी इस बेटी को उठा के ले जाते तो क्या करते। तो मैंने बोला, मैंने डिसाइड किया था कि मैंने परमंडल पुल के ऊपर से फुल स्पीड में गाड़ी नीचे फेंक देनी थी, सो that हम दोनों भी मर जाते और हम इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। तो उधर उनको दिया है। आज मॉर्निंग मैंने एस एच ओ से बात की है, उन्होंने बोला मैं बाहर हूँ, मैं देखता हूँ। अभी एक चालीस पे मेरे को एक एस I का फ़ोन आया है कि हम उधर जा रहे हैं, अभी तक मेरे को कोई रिस्पांस नहीं मिला है।
अभी भी आप इनको अमन के पापा ही कहते हो। मैं आपसे कोई बात नहीं करूंगा, मैं आपसे कोई बात नहीं करूंगा। इस डर को देखिए, इस डर को देखिए, ये डर मोबाइल स्नैचिंग का नहीं है। वो मोबाइल की कीमत इन लोगों के लिए कोई मायने नहीं रखती। मायने रखती है इनकी बेटी, मायने रखता है वो ज़ख्म जो आज से आठ साल पहले मिला था एक रोड एक्सीडेंट में। मायने रखता है क्या और हो सकता था। उदय फार्म के सीसीटीवी कैमरे क्यों नहीं चल रहे थे? अगर आपके कैमरे नहीं चल रहे थे, वो रिपेयर नहीं थे, तो आपने बुकिंग क्यों ली? क्या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के जो कानून हैं, जो नोटिफिकेशन है, आप उनको इतना लाइटली लेते हो?
ये जिम्मेदारी है बड़ी ब्रह्मना पुलिस स्टेशन की। क्या आप जानते हो कि वो कैमरे नहीं चलते? और अगर आप नहीं जानते, अब आपको पता चल गया है। कोई भी पूरे जम्मू कश्मीर में कोई भी ऐसा बैंक्वेट हॉल, कोई भी ऐसा होटल, कोई भी ऐसा प्लेस यहाँ पब्लिक गैदरिंग होती है, वहाँ रूल्स हैं कि वहाँ सीसीटीवी कैमरे कंपलसरी हैं। ये आपका दायित्व है, एग्जीक्यूशन आप लोगों ने करना है। ये सुनिश्चित करे बड़ी ब्रह्मना पुलिस कि जब तक उदय फार्म के कैमरे ठीक ना हो जाए, उनको बुकिंग लेने का कोई अधिकार नहीं है। अगर पाँच छः सौ सात सौ गैदरिंग होती है, बड़ा आसान है जनाब, सबसे आसान तो बैंक्वेट हॉल है। अगर वहाँ सिक्योरिटी नहीं है, वहाँ पे कैमरे ही काम नहीं करते, तो बड़ी आसान तरीके से आप वहाँ कुछ भी प्लांट कर सकते हो। एक एक झटके में पाँच छः सौ लोगों को आप मार सकते हो आराम से, बड़े आराम से। ये एग्जीक्यूशन का काम पुलिस का है। और ये सवाल बड़ी ब्रह्मना पुलिस से भी है, क्या आपने चेक किया इनकी रिपोर्ट कराने के बाद, क्या आपने चेक किया कि उदय फार्म के कैमरे चल रहे हैं? अगर नहीं चल रहे थे, अगर चल रहे हैं तो फुटेज इनके निकल जाएगी बाहर, वो चोर पकड़ा जाएगा। और अगर नहीं चल रहे तो आपने क्या कार्रवाई की? अपने खुद के बनाए हुए रूल्स पे तो कायम रहो, या दो रूल बनाओ, एक गरीब के लिए एक अमीर के लिए, फिर बात समझ आएगी। इस डर को देखिए, महसूस कीजिए। वो कहते हैं कि अगर हमारे बेटी के साथ कुछ गलत हो जाता, माँ कहती है अमन के पापा अगर वो बेटी को उठा के ले जाते तो उस बाप ने ये सच बोला होगा, ये दिल से आवाज़ आई होगी कि मैं अपने आप को ख़त्म कर लेता। पता नहीं आप लोग क्या करोगे अब, लेकिन एक बाप का फ़र्ज़, एक नागरिक का फ़र्ज़ इन्होंने निभा दिया और एक चौथे स्तंभ होने का फ़र्ज़ मैंने निभा दिया। आपका फ़र्ज़ अभी बाकी है। शुभम कुमार के साथ रविंद्र सिंह, the state sentinel के लिए।